नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है competition community में competition community एक नई पहल करने जा रहा है यानि कि अब competition community जो है एक step और आगे बढ़ने जा रहा है अगर आप SS exam का preparation कर रहे हैं या फिर करने का सूच रहे हैं या फिर घर में आपके चाहे भाई हो चाहे बहन हो चाहे दोस्त हो कोई भी अगर SS exam का preparation करने का सोच रहा है तो इस वीडियो को उस तक जरूर share करें और अगर आप इस exam का preparation करने का खुद सोच रहे हैं तो भी इस वीडियो को आप सुरूर से लेकर अन तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज आपको पता चलने वाला है कि competition community आगे इस exam को लेकर क्या करने जा रहा है तो आज हम competition community की एक नई टीम से मिलने जा रहे हैं जो की पूरी तरह से dedicated है SSC Railway Banking इन सभी exams के लिए तो आज के इस वीडियो पर जो हमारा main focus है वो SSC CHSL examination को लेकर है तो SSC CHSL के लिए क्या रणनीती होनी चाहिए कौन सा subject किस तरह से पढ़ना चाहिए और जो हम शुरू करने जा रहे हैं जिसके बारे में मैं आ गया आपको बताने वाला हूं कि इस exam को लेकर हम क्या करने जा रहे हैं किस तरह से करने जा रहे हैं और आपके लिए एक किस तरह से फायदे मंद हो सकता है सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाला है तो आज के इस वीडियो में आप मिलने वाले हैं Competition Community की एक नई टीम जो की पूरी तरह से डेडिकेटेड है SSC CHSL के लिए तो Competition Community इस नई टीम के साथ में मिलकर शुरू करने जा रहा है Free Course जो की पूरी तरह से डेडिकेटेड होगा SSC CHSL के लिए यह Course कब शुरू होगा, किस तरह से शुरू होगा, इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है आप कहां से इस Course से जुड़ेंगे, कैसे जुड़ेंगे, उस सब जानकारी जो है आपको आज के इस वीडियो में मिलने वाला है आप हर एक faculty से यहां पर मिलने वाले हैं कि वो आपको कौन सा subject पढ़ाएंगे तो सबसे पहली point पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो यह जो course है वो शुरू होगा 6 दिसंबर 2021 से और लगबग 4-5 महिनों का यह course होगा और इस course की सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपसे किसी भी तरह से कोई सुल्क नहीं लिया जाएगा यह बिल्कुल जो है वो मुफ्त होगा और इस course में सिर्फ आपको video lectures नहीं मिलेंगे weekly आपको practice rate दिया जाएगा और ध्यान रखियेगा जितनी भी बातें मैं बोल रहा हूँ या फिर जो भी इस course में आपको मिलने वाला है वो पूरी तरह से निशुल्क होगा अगर आपको practice rate दिया जा रहा है वो भी निशुल्क होगा अगर आपको weekly practice कराये जा रहे हैं questions प्रैक्टिस कराये जा रहे हैं या फिर जितने भी lectures होगे अगर उसका आपको short notes दिया जा रहा है सब के सफरी होगे तो इस course में आपको video lectures मिलेंगे 6 December से सुरू हो रहा है और 6 December से 2 shift में होगा और यह जो lectures होगे वो recorded होगे 2 shift में प्रतेग दिन मिलेगा 12 बज़े से पहला shift सुरू होगा और दूसरा जो shift है वो आपका 5 बज़े से सुरू होगा दोनों shift जो है 2-2 घंटे के होगे तो जैसा मैंने आपको बताया कि जितने भी material से इसमें आपको मिलने वाले हैं वो सब के सब बिलकुल निशुल्ख होंगे आप इस course से जूड़ कर इस crash course से जूड़ कर आप बहतर तरीके से जो है अपना SSC CHS Health का preparation कर सकते हैं तो इस कड़ी में आगे मैं आपको इस team से मिलने वाला हूँ वो आपको क्या पढ़ाएंगे कैसे पढ़ाएंगे अपने बारे में बताएंगे और आप इस exam का preparation कैसे कर सकते हैं वो भी बताएंगे ध्यान रखिएगा यहां जिस team से आप मिलने वाले हैं इन सभी के पास में minimum जो experience है चार से पांच साल का है maximum के अगर हम बात करें तो आठ से दस साल का भी experience है इनके पास में तो चलिए आपको मैं मिलवाता हूँ इस dedicated SSC CHSL की team से Hello everyone मेरा नाम TR Saurabh है और मेरा जो विशह रहने वाला है वो है संख्यात्मक अभ्योगिता यानि की जिसे हम English में जानते है क्वांटिटिटिटिव अप्टिटूड नॉर्मल लेंग्विज में हम इसे गनित के नाम से यानि मैट्स के नाम से जानते हैं और जैसे कि हम SSC CHSL के tier 1 की बात कर रहे हैं तो इसमें भी कुछ गनित समझते हैं tier 1 जो है इसमें 100 सवाल आपसे पूछा जाता है और आपके पास होते हैं केवल एक घंटा यानि की start minute मतलब कि आपको जब solve करना है paper तो आपके पास एक-एक सवाल के लिए एक minute से भी कम समय है तो कहीं न कहीं आपको speed बढ़ाने की आवशकता है तो चाहे आप maths background से है या नहीं है इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा आपको हम basic से high level तक सारी चीज़ बताएंगे और practice के उपर भी खास focus रहेगा तो चाहे आप new level से join कर रहे हैं आपको सारी चीज़े समझाई जाएगी अगर आप तीन चार साल से preparation में हैं और आप succeed नहीं कर पा रहे हैं तो आपके अलिए भरपूर practice भी होगा तो short tricks पर भी focus रहेगा और साथ में आपके basic calculations कैसे करना है और सारी चीज़े आपको इसमें बताई जाएगे सौरफ सर की अगर मैं बात करूं तो इनके पास लगभग 5 से 6 सल का experience है और खासकर SSE वाले बच्चों को इन्हें पढ़ाया है रेलवे वाले बच्चों को पढ़ाया और बैंकिंग वाले बच्चों को भी पढ़ाया तो इनके पास math का बहुत अच्छा experience है मैं खुद इन से पढ़ा हूं और इन्हें बहुत अच्छी तरह के तरीके से जानता हूं और मुझे बहुत उमीद है और पूरी competition community team को पर है अगले पढ़ाप की तरह बढ़ते हैं और अजीत सरस्यापकी मुलाकात करवाते हैं मैं आपको एसे सी के लिए इंग्लिस प्रिपेर कराऊंगा इसे सी के इंग्लिस में आपको पीकी वारिस बनाना हो यानि जो नौन ग्रामर का सेक्षन है कॉम्प्रिहेंशन बनाना हो या ग्रामर के सेक्षन में जिससे ज्यादा तर कोशन आपके सेसी में पूछे जाते हैं यहां पे जो आपको हडल करने पड़ते हैं इन सबों को मैं काफी वेभारिक तरीके से पढ़ाऊंगा और एक ऐसे एप्रोच के साथ बताऊंगा जिसके माध्यम से आप इन सारे सेक्षन को काफी इजली बिल्कुल आसान तरीके से बना सकेंगे और साथ ही साथ आपके वोकैब का जो सेक्षन होता है उसको भी काफी प्रैक्टिकल वे में और बिना रटे हम लोग पढ़ने का प्रयास करेंगे अजीत सर की अगर हम बात करें तो अजीत सर का जो वो कैब में पकड़ है या फिर ग्रामर में पकड़ है बहुत ही बहतरीन है तो यह आपको जो है इंग्लिस बहुत ही बहतरीन तरीके से पढ़ाएंगे अगले पड़ाव पर अगर हम चलिए तो यहाँ पर इस एक्जाम में या फिर किसी भी competitive exams में अगर अच्छा पकड़ है तो आप सभी जो है खुद मिलिए विकास सर से हैलो वरीवन मैं विकास सिंग मैं आपको जनरल स्टेडी के सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा जिसमें हिस्ट्री जोगराफी पॉलिटी एकॉनमी और एस्टाटिक पढ़ाऊंगा हिस्ट्री जोगराफी पॉलि बहुत इंपॉर्टेंट रॉल अधा कर रहा है क्योंकि यहां से दस से बारा कॉस्ट्स आ रहे हैं अलग-अलग एजामनेशन के पैटर्ण के हिसाब से अगर हम बात करें तो यह स्टाटिक नकेवल एससी से बलकि रेलवे और दूसरे एजामनेशन में भी बहुत ज्यादा का में तो हमिससाब से आपको पूरे स्यरीवास को डिजाइन करेंगे इसी स Japanese को क्लें बिछाएन करेंगे और एजली मैक्सिन कोम gelecekैं को सॉल्फ करें आएंगे conclusion में जिससे आपका इस स्कोर जाए ज्यादा ऊपर चले जाए ओर आप जो है कंपर्ड अलेबल में महसूस करें कर रहे हैं तो आप जो को अच्छा होता है और पिछले साथ साल आठ साल से पढ़ाए हैं और फिर प्रैंकिंग भी पढ़ाया एससी के बिग्जामेनिशनले इसन और आप घ arrogance अच्छा क्या है तो आप इन पाएंगे अगले पढ़ाव में जिस सक्सियत से मैं आपको मिलवाने वाला हूँ आप उनसे बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ हैं मैं बात कर रहा हूँ हेमन प्रधान सर की जो कि इस SSC CHSL में आपको जेनरल साइंस पढ़ाने वाले है और टेक्नलोजी वाला जूपार्ट है काफी एक्टक्टिव वे से पढ़ेंगे इस SSC एक्जाम में जनरल साइंस और बागी करेंट अफियर जो साइंस रिलेटेट होता है बहुत इंपोर्टेंट होता है चुकि यह डायनामिक पार्ट भी होता है करेंट अफिस इसलिए सभी इंपोर्टेंट सेग्मेंट को हम इस अहीं बताओं आप सभी हिन से पढ़ चुके हैं और इनके 컨ٹेंट की भी खास बात होती है कि इन में क्वालिटी होता है और बहुत ही जवरदस तरीके आसेया होता है क्यूंकि QR आप सभी को रिजनिंग पढ़ाने वाले हैं तो धीर स्रीप बताएंगे कि उनके सब्जेक की खास बात क्या होने वाली है इस एक्जाम में उसका इंपोर्टेंस कैसा है और वो किस तरीके से इसे पढ़ाने वाले हैं मिली धीरत सर्वाइब यहां पर आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं रिजनिंग यानि कि तार्क शमता या फिर रिजनिंग अबिलिटी और रिजन इने वाले हैं time management yakin minimum time में maximum number of questions को कैसे बना जाए जिससे हमारा जो यहां पर time हो उसको क क्या कर सके बागी के subject में भी equallyuy distribute कर सके और कहीं न कहीं जो हमारा number of attempts है उसको बढ़ा करके एक security marks gain कर सके जिससे कि हमारा selection क्या हो सके सुनिश्चित हो सके थैंक यू तो जिन लोगों से भी आपने मिला यह टीम बहुत ही डेडिकेटेड है बहुत ही एनरजेटिक टीम है तो अगर आप इस एक्जाम को लेकर थोड़ा सा भी सीरियस हैं अगर आप नहीं है आपके कोई पहचान में चाहे भाई हो चाहे बैन हो च जानी की 100% जो टॉपिक्स हैं आपके कवर होंगे इस कोर्स के माद्यम से और इसमें करेंट अफेस का सेशन मैं लेने वाला हूं जो कि आपका मंतली वेसिस पर हो सकता है विकली हमारा आता ही है तो इसमें हर एक पार्ट जो हैं वो कवर होने वाला है तो मैं आपको फिर से कि यह कोर्स शुरू हो रहा है डेट नोट कर लिजिए से डिवल अपना बना लिजिए 6 दिसमबर 2021 से जो कि लगभग 4-5 महीने तक चलने वाला है यह कोर्स और पूरी तरह से यह जो वीडियो जो भी आपको रिकॉर्डेट वीडियो मिलने वाले हैं यूट्यूब पर मिले जिनको भी लगता है कि आपको इससे फैयदा मिल सकता है उनतक जरूर keм और हां हमारा पूरा भरोसा है कि अग्र मेहनट करने के लिए हैं क्योंकि हम तो त्यार हैं हम मेहनत करेंगे आपके पीछे और अगर आपको लगता है कि आप भी मेहनत करने के लिए तैयार हो या फिर आप इस एकजाम को क्रेक करना चाहते हो लाइफ में ससी के तरफ बढ़ना चाहते हो तो इस क्रैस कोसे आप जरू जूड़िए गा और पूरे dedication के साथ में हम पढ़ाएंगे आपको, पूरे team के साथ में, पूरे लगन के साथ में मेहनत करेंगे, बस आपको भी मेहनत करना होगा और हमारे साथ बने रहना होगा, तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही, और हाँ, जितने भी लोगों से आपने मिला, आने वाले समय मे एगर आपके कुछ डाउट्स होंगे अगर आपके कुछ सवाल होंगे तो उस सवाल के जवाब भी देंगे अगर अभी आपके मन में किसी भी तरह से सवाल उठ रहा है तो आप नीचे comment section में सवाल पूछ सकते हैं और यह जो भी course का pattern तयार किया गया इस course का एक डाउट फोरम भी होगा इसमें सबसे बड़ी खास बात है इस डाउट फोरम के माध्यम से आप अपने सवाल भी हमसे पूछ सकते हैं या फिर जितनी भी टीम यहां पर बैठी हुई हैं उनसे भी अपना परसनल सवाल पूछ सकते हैं फिर से मैं एक बार बोलूँगा अगर आ करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जरू जोड़े इस वीडियो में फिलाल इतने ही आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद